नमस्कार दोस्तों, Utkarsh Nursing Classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज अपन इस शॉर्ट वीडियो सेशन के अंतर्गत अपन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। उस टॉपिक का नाम है भाई COMPARTMENT SYNDROME। क्या नाम है? COMPARTMENT SYNDROME। वैसे इस टॉपिक का नाम आप सबने सुन रखा होगा, COMPARTMENT SYNDROME। COMPARTMENT SYNDROME क्या चीज़ है भाई, किस वजह से ऐसी बड़ी दिक्कत आती है, क्या कंपार्टमेंट है, आपने ये सब सुना होगा। ज़्यादातर ये कंडीशन आपको फ्रैक्चर के केस में देखने को देखने को मिलती है। COMPARTMENT SYNDROME बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट पैथोलॉजी यहाँ पर इम्प्लीकेट होती है। किस तरह से ये पैथो इस तरह से चलती है देखिएगा। सबसे पहले अपन बात करते हैं कंपार्टमेंट। ये कंपार्टमेंट क्या चीज़ होती है, आप सबको पता होता है कि अपार्टमेंट और कंपार्टमेंट। अपार्टमेंट का मतलब होता है भाई कोई स्पेशल एक बड़ी बिल्डिंग में से एक छोटा सा स्पेस जो होता है उसको अपन क्या कहते हैं, अपार्टमेंट कहते हैं। वैसे वैसे अपन कंपार्टमेंट का अलग हो जाता है जहाँ अपनी बॉडी की बात होती है। कहाँ हो जाती है? बॉडी की बात होती है। जैसे कोई भी अपने लिम्स होते हैं, कौन से होते हैं भाई, क्या चीज़ होती है अपने लिम्स। लिम्स किसे कहते हैं अपन भाई? जैसे अपने हाथ हो गए, पैर हो गए, लिम्स होती है। लिम्स के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, अपने दो वन प्रेजेंट होती है और उसके अराउंड सराउंडिंग क्या होती है, मसल्स प्रेजेंट होती है। और मसल्स क्या होती है, वो अलग अलग कंपार्टमेंट के अंदर क्या होती है, डिवाइड होती है भाई। देखो कंपार्टमेंट के अंदर, कंपार्टमेंट के अंदर डिवाइड होती है। अब उस कंपार्टमेंट के अंदर देखो तीन चीजें प्रेजेंट होती है। एक आपकी होती है नर्व, एक आपकी होती है मसल्स और एक होती है आपकी ब्लड सप्लाई। बिल्कुल समझ गए बात को। मैंने बात बात करी COMPARTMENT SYNDROME की, तो मैं COMPARTMENT SYNDROME के बारे में बता रहा हूँ। एक छोटा सा पोर्शन होता है, जैसे कि वो किस बेस अपन किस रिगार्डिंग बात करते हैं, ये किस कंडीशन से अपन रिलेटेड कर अपन बात करते हैं। ये ज़्यादातर लिम्स को इफेक्ट करता है। किसको इफेक्ट करता है? लिम्स, जो भी आपके ज़्यादातर लोअर लिम्ब को ज़्यादा इफेक्ट करता है। उसके अलावा आपके आपके अपर लिम्ब को भी क्या कर सकता है, इफेक्ट कर सकता है। तो लिम्ब की अपन जब बात करते हैं तो सबसे पहले अपन ने बात करी भाई कंपार्टमेंट। तो कंपार्टमेंट किसका, जो बोन के अराउंड जो अपनी मसल्स जो रहती है, मसल्स क्या रहती है, अलग अलग ग्रुप में डिवाइड रहती है, उसको अपन क्या कहते हैं भाई, कंपार्टमेंट कहते हैं। जनरली अपन लोअर लिम्ब की बात करें तो उसके अंदर चार कंपार्टमेंट होते हैं। एंटीरियर हो गया, लेटरल हो गया, पोस्टीरियर सुपरफिशियल हो गया, या फिर डीप पोस्टीरियर हो गया। ये सारे कंपार्टमेंट के अंदर चार जो मसल्स है वो ग्रुप में डिवाइडेड रहती है। अब जो ग्रुप में डिवाइड रहती है कंपार्टमेंट, एक कंपार्टमेंट अंदर क्या रहता है भाई आपके, एक कंपार्टमेंट अंदर जो आपकी नर्व सप्लाई भी रहेगी उसके अंदर, उसके अंदर मसल्स भी रहेगी और उसके अंदर क्या रहेगी, ब्लड सप्लाई रहेगी। क्या रहेगी? अब इस जो पूरा एक मसल्स की रहती है, अब उस मसल्स की कवरिंग को अपन क्या कहते हैं भाई, उस पूरे कंपार्टमेंट की कवरिंग को अपन किस नाम से जानते हैं भाई, किस नाम से जानते हैं? फेशिया के नाम से जानते हैं भाई। किस नाम से जानते हैं? फेशिया के नाम से जानते हैं। और फेशिया को कवर कौन करता है भाई आपके, आपका फैट कवर करता है, फैटी टिश्यूज रहते हैं वो इस फेशिया को क्या करते हैं, कवर करते हैं। और फैटी टिश्यूज को कवर कौन करता है? आपकी स्किन कवर करता है। कौन कवर करता है? आपकी जो स्किन रहती है उसकी स्किन के अंदर कवर्ड रहती है। क्या रहती है? स्किन के अंदर कवर्ड रहती है। अब किसी भी वजह से भाई, किसी भी वजह से आपके इस जो कंपार्टमेंट के अंदर, इस कंपार्टमेंट के अंदर इंजरी हो गई, कोई भी वजह हो सकती है, वो आपकी फ्रैक्चर हो सकता है, बर्न हो सकता है, कंप्रेशन हो सकता है, स्वेलिंग हो सकती है, उस किसी भी वजह से इसके अंदर क्या हो गया, आपके कंपार्टमेंट के अंदर इंजरी होगी। और जब इंजरी होगी तो यहाँ पर क्या होगा, इस कंपार्टमेंट के अंदर क्या होगा, increase pressure in pressure in compartment, इस कंपार्टमेंट के अंदर प्रेशर इंक्रीज रहेगा। और जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो मैंने आपको बताया था कि भाई जो ये नर्व होती है, मसल्स होती है, ब्लड सप्लाई होती है, किसके द्वारा कवर्ड रहती है, फेशिया के द्वारा होता है। फेशिया एक कनेक्टिव टिश्यू शीट होती है और वो ज़्यादा टफ होती है कि वो एक्सचेंज आपस में अलाउ नहीं करता। तो वो क्या करेगा, वो उस कनेक्टिव टिश्यू के अंदर ही सारा का सारा प्रेशर क्या होना होने लग जाएगा, प्रेशर कलेक्ट होने लग जाएगा। ज़्यादा प्रेशर जब उसके अंदर प्रेशर बनेगा तो ये क्या कर देगा, आपकी नर्व सप्लाई को रोक देगा, आपके जो मसल्स के अंदर जो ब्लड सप्लाई है उसको क्या कर देगा, इंटरप्ट कर देगा। और आपके जो इससे आगे डिस्टल जो टिश्यूज रहते हैं उसको क्या होने लग जाएगा, उसको हाइपोक्सिया होने लग जाएगा, उसको ऑक्सीजन जो मिलने वाली ऑक्सीजन है जो उसकी मेटाबॉलिज्म के लिए ज़रूरी है उसमें उसमें क्या हो जाएगी, धीरे धीरे कमी आने लग जाएगी। और उसी वजह से आपको क्या होगा, आपको धीरे धीरे क्या होगा, जब आपको हाइपोक्सिया होगा तब उस साइड पर क्या होता है, हिस्टामिन रिलीज होगा, एक इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस चलेगा और इसकी वजह से सेल की परमेबिलिटी बन जाती है, परमेबिलिटी बढ़ जाती है और वहाँ से टिश्यू लीक जो फ्लूइड होता है वो लीक आउट होता है और आपका वो किस रूप में कन्वर्ट हो जाता है, वो स्वेलिंग के रूप में कन्वर्ट होता हुआ आपकी धीरे धीरे वो कंप्लीट ब्लड सप्लाई को क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा और उससे आगे वाला डिस्टल टिश्यू क्या होने लग जाएगा, नेक्रोसिस होने लग जाएगा। और जब टिश्यू नेक्रोसिस जब फोर टू सिक्स आवर्स से ज़्यादा जब रहता है तब आपको उस कंडीशन में क्या करना पड़ता है, आपके उस पार्ट का, उस लिम्ब को क्या करना पड़ सकता है, आपको एम्पुटेशन करना पड़ सकता है। तो अभी मैंने वापस आपको लेके चलता हूँ कि भाई मैंने कहा लिम्स होते हैं, लिम्स को अंदर अलग अलग आपकी जो लिम्स होते हैं अलग अलग क्या उसके अंदर अपनी मसल्स प्रेजेंट होती है, बोन प्रेजेंट होती है, तो वो अलग अलग कंपार्टमेंट में डिवाइड होते हैं। <clears throat> अब अपन अगर एक कंपार्टमेंट की बात करें तो उसके अंदर नर्व भी होती है, मसल्स भी होती है और ब्लड सप्लाई होती है। और उस एक कंपार्टमेंट को कवर करने वाली स्ट्रक्चर को अपन क्या कहते हैं भाई, फेशिया कहते हैं। अब फेशिया के ऊपर एक स्ट्रक्चर होती है उसको अपन क्या कहते हैं, फैटी टिश्यूज कहते हैं। और फैटी टिश्यूज को कवर कौन करते हैं, आपकी स्किन कवर रहती है, जो एक नॉर्मल प्रोसेस रहता है। अब कोई कोई भी वजह से आपकी इसमें क्या होगी, उस साइड पर उस कंपार्टमेंट में क्या होगी, इंजरी होगी। इंजरी होने की वजह से क्या हुआ वहां पर आपका, एक तो इंजरी होने की वजह से वहां से ब्लड लीक आउट हुआ भाई, जहाँ से ब्लड वेसल्स अगर रप्चर हुई तो वो क्या करेगी, आपके ब्लड को एस्केप आउट करेगी। उसके साथ में साथ में क्या होगा, उसके साथ साथ में आपका इन्फ्लामेटरी प्रोसेस होगा, वहाँ पर हिस्टामिन भी रिलीज होगा, तो सेल की परमेबिलिटी भी बढ़ेगी और उन दोनों की वजह से क्या होगा, उस साइड पर क्या होगा, आपका प्रेशर इंक्रीज होने लगेगा due to due to due to Due to blood and blood and fluid, जो लीक्ड फ्लूइड है उसकी वजह से, फ्लूइड की वजह से वहां पर क्या होगा, प्रेशर इंक्रीज होने लगेगा। और जब प्रेशर इंक्रीज होगा तो वो क्या करेगा भाई, वो क्या करेगा, डिक्रीज ब्लड सप्लाई करेगा, डिक्रीज ब्लड सप्लाई करेगा, और वहां पर क्या होगा आपका टिश्यू हाइपोक्सिया होगा, टिश्यू हाइपोक्सिया होगा। और टिश्यू हाइपोक्सिया जब होता है तब आपको पता है क्या रिलीज होगा, इन्फ्लामेटरी प्रोसेस चलता है, वहां पर क्या रिलीज होगा आपका, हिस्टामिन रिलीज होता है। क्या होता है भाई, हिस्टामिन रिलीज होता है, और और ज़्यादा सेल परमेबिलिटी बढ़ेगी, और ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा, और आपको मल्टीपल सिम्टम देखने को मिलेंगे। और उसी को अपन किस नाम से जानते हैं भाई, सिंड्रोम। उसी को अपन किस नाम से जानते हैं भाई, COMPARTMENT SYNDROME के नाम से जानते हैं, COMPARTMENT SYNDROME के नाम से जानते हैं। ध्यान से सुनिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात रहती है, इस रिगार्डिंग आपसे कभी ना कभी इंपॉर्टेंट सवाल पूछे जा सकते हैं। तो वापस एक बार मैं आपको शॉर्ट में रिपीट, रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा कि कोई भी जब लिम्ब रहता है तो लिम्ब, जैसे ये मेरे हाथ हो गए, पैर हो गए, हाथ और पैर को अपन कहते हैं लोअर लिम्ब या अपर लिम्ब कहते हैं। तो लिम्ब के अंदर अपन देखते हैं एक तो बोन होती है, बोन के सराउंडिंग मसल्स है, और मसल्स जो रहती है फैट है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर अपने प्रेजेंट रहती है। तो मसल्स वाला जो ग्रुप रहता है वो अलग अलग डिवाइड रहता है, और उसके अंदर क्या प्रेजेंट होती है, मसल्स के साथ साथ में आपकी ब्लड वेसल्स और नर्व सप्लाई प्रेजेंट रहती है। अब क्या होता है, अब इसमें किसी भी वजह से इंजरी हो जाए तो यहाँ पर जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती है वो क्या कोई लीक आउट हो सकती है, या फिर आपके अंदर स्वेलिंग बढ़ गई, कोई भी इन्फ्लामेटरी प्रोसेस की वजह से स्वेलिंग हो गई है, तो वो क्या कर देते हैं अल्टीमेटली आपकी ब्लड और नर्व सप्लाई को क्या कर देते हैं, इंटरप्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, इंटरप्ट करेंगे, और इंटरप्ट करेंगे तो उससे जो डिस्टल, उससे जो डिस्टल साइड होती है वहां पर क्या नहीं पहुंच पाएगा, आपकी ऑक्सीजन और ब्लड नहीं पहुंच पाएगा। जब वो नहीं पहुंचेगा तब आपको क्या होने लग जाएगा, धीरे धीरे टिश्यू हाइपोक्सिया होगा। फिर वो अगर लंबे ड्यूरेशन तक हो रहा तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, नेक्रोसिस में, मतलब सेल डेथ हो जाएगी। और डेथ सेल को अपन को क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा। उसी प्रोसेस को अपन क्या कहते हैं, एम्पा अपना एम्पुटेशन कहते हैं। तो उसके लिए प्रोसेस क्या चलता है, लिम्स है कंपार्टमेंट में डिवाइड रहते हैं, और वो कंपार्टमेंट होते हैं जो मसल्स के वो फेशिया के द्वारा कवर्ड रहते हैं, और उसके ऊपर फैटी टिश्यू रहते हैं, और उसके ऊपर स्किन रहती है। और किसी भी इंजरी की वजह से अगर वहाँ पर ब्लड लीक आउट हुआ तो वो क्या करेगा, उस साइड पर ब्लड लीक होने की वजह से वो क्या करेगा, कंपार्टमेंट के अंदर प्रेशर को डेवलप करेगा, और वो क्या कर देगा, प्लस ब्लड सप्लाई को इंटरप्ट कर देगा, नर्व सप्लाई को इंटरप्ट कर देगा, ब्लड और नर्व सप्लाई को इंटरप्ट कर देगा। और उसके साथ में आपकी ब्लड सप्लाई के इंटरप्ट होने के साथ में आपको क्या होगा, हाइपोक्सिया होगा। हाइपोक्सिया के साथ में अगर नर्व सप्लाई इंटरप्ट होगी तो अब आपको पैरेस्थीसिया होगा, और ये कंटिन्यू चलता रहेगा प्रोसेस। और उस प्रोसेस की वजह से कंपार्टमेंट में प्रेशर बढ़ता गया बढ़ता गया, और एक टाइम में वो कंप्लीट ब्लड सप्लाई को रोक देगा, और आगे की ब्लड सप्लाई पूरी तरह से क्या हो जाएगी, स्टॉपेज हो जाएगी। उस कंडीशन में क्या हो सकता है, आपके उस डिस्टल पार्ट का क्या होगा, नेक्रोसिस हो जाएगा, और उसको कंडीशन अपने को क्या करना होता है, आपकी डेथ टिश्यू की डेथ होने की वजह से अपने को क्या करना है, रिमूव करना होता है। तो कंपार्टमेंट क्या चीज़ थी और उसकी वजह से क्या COMPARTMENT SYNDROME कैसे डेवलप होता है। सिंड्रोम का मतलब होता है किसी भी डिसऑर्डर में मल्टीपल सिम्टम की प्रेजेंस होना। तो इसी वजह से क्या आपका आपकी मल्टीपल सिम्टम्स क्या हो जाएंगे, रिप्रेजेंट होंगे, वो भी किस वजह से, due to the increase pressure in compartment, जो जनरली फ्लूइड की लीकेज वजह की हो सकता है, ब्लड की वजह से हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट कॉजेज होते हैं। अपन उसके बारे में पहले बात करते हैं, causes of COMPARTMENT SYNDROME, aetiology या फिर अपन उसे कह सकते हैं कॉजेज ऑफ COMPARTMENT SYNDROME। देखो सबसे पहला क्या हो सकता है भाई, सबसे कॉमन जो कॉज होता है वो होता है फ्रैक्चर। फ्रैक्चर होता है, वो भी किसका, स्पेशली लॉन्ग बोन का। किसका, लॉन्ग बोन का। और स्पेशली साइड क्या रहती है आपकी, लोअर लिम्ब वाली, कॉमन साइट है, कॉमन साइट होगी। उसके अलावा जो रहता है आपका बर्न, बर्न के कंडीशंस में भी आपको ये दिक्कत देखने को मिलती है। बर्न की वजह से भी क्या होता है, इन्फ्लामेटरी प्रोसेस होता है, सेल होती है, सेल डेथ होती है, फ्लूइड का लीकेज होने की वजह से आपके वहां पर क्या हो सकता है, COMPARTMENT SYNDROME डेवलप हो सकता है। कंप्रेशन, जैसे कास्ट, टाइट कास्ट अप्लाई, अगर आपके किसी पर्सन को जब फ्रैक्चर होता है और कास्ट अप्लाई करते हैं और कास्ट की अगर टाइट फिटिंग कर दी जाती है, उस वजह से भी क्या हो सकता है, उसके डिस्टल साइड में क्या होगा, आपकी ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पाएगी और वो कंडीशन भी क्या कर सकती है, आपके COMPARTMENT SYNDROME को डेवलप कर सकती है। उसके अलावा जो रहता है आपका कोई भी आपकी पेनिट्रेटिंग इंजुरी हो, पेनी पेनिट्रेटिंग इंजुरीज जो रहती है वो भी क्या कर सकती है, आपकी ब्लड वेसल्स को डायरेक्ट इंजुरी कर सकती है और वो क्या करेगी, वहाँ से फ्लूइड को एस्केप आउट करवाएगी और वो भी दिक्कत आपके हो सकती है। उसके अलावा जो रहती है आपकी स्वेलिंग, किसी भी और प्रॉब्लम की वजह से, जैसे कि डीवीटी की वजह से, किस वजह से, जैसे कि अपने डीवीटी की वजह से, डीवीटी बोले तो डीप वेन थ्रोम्बोसिस की वजह से अगर आपके लिम्ब के अंदर वीनस ड्रेनेज प्रॉपर नहीं हो पा रहा है तो उस वजह से भी क्या हो सकती है, लिम्ब के अंदर स्वेलिंग हो सकती है अपनी वेन्स के ब्लॉकेज की वजह से, तो उस कंडीशन में भी वो क्या कर सकता है, आपके COMPARTMENT SYNDROME का डेवलपमेंट हो सकता है। तो मेनली फ्रैक्चर हो गया, उसके अलावा बर्न हो गया, कंप्रेशन हो गया, कोई टाइट चीज़ से अपन कंप्रेस कर देते हैं वेसल्स को, या फिर आपकी पेनेट्रेटिंग इंजुरीज रह गई, या फिर आपकी स्वेलिंग रह गई, ये सारी की सारी चीज़ें क्या कर सकती है, आपके लिम्स की डिस्टल जो साइड रहती है उस पर क्या कर सकती है, आपकी ब्लड सप्लाई, नर्व सप्लाई को क्या करवा सकती है, इंटरप्ट करवा सकती है, और वो बड़ी क्या रहती है, खतरनाक बात रहती है। आपको अल्टीमेट किस पर जाना पड़ सकता है, आपको एम्पुटेशन का मतलब हो जाता है separation of removal of extremity. Clear है?
चलो अब अपन बात कर ली कॉजेज की, तो अब अपन बात करते हैं साइन एंड सिम्टम की। साइन एंड सिम्टम्स, सबसे पहले अपन देखते हैं पेन, उसके अलावा अपना paresthesia, pain, paresthesia, pallor, pulselessness, poikilothermia. देखिएगा पेन हो गया, पैरेस्थीसिया हो गया, पेलोर हो गया, पल्सलेसनेस हो गया, पोइकिलोथर्मिया हो गया और पैरालिसिस। पैरालिसिस इसको अपन सिक्स पी साइन के नाम से भी जानते हैं, six P sign, six P sign के नाम से भी जानते हैं। सबसे अगर आपसे बात करें तो पैरेस्थीसिया क्या रहता है, सबसे अर्लीस्ट साइन रहता है भाई, क्या रहता है, अर्लीस्ट साइन रहता है। और जो पल्सलेस रहता है वो सबसे लेट साइन रहता है, क्या रहता है भाई, ये एक लेट साइन है, लेट साइन के रूप में काउंट किया जाता है। अब देखिएगा, और जो सबसे कॉमन जो साइन देखने को मिलता है वो क्या रहता है अपना कॉमन साइन क्या है आपका, पेन। पेन सबसे कॉमनली सबसे पहले, सबसे पहले जैसे ही आपकी ब्लड सप्लाई या नर्व सप्लाई इंटरप्ट होगी तो आपको पैरों में जो ऐसे होता है ना कोई पिन चुभरा जैसा एक सेंसेशन आता है, जो पैरों में झंझनाहट जो रहती है, जिसको अपन जनरली अपन आम बोलचाल की भाषा में उसको अपन कहते हैं पैर की नींद, पैर को नींद आ जाना। मतलब अपन कभी इसी पोजीशन बैठते हैं कि आगे की ब्लड सप्लाई इंटरप्ट हो जाती है, तब आपके पैरों में एक झंझनाहट जैसी जो फीलिंग होती है उसको अपन क्या कहते हैं, पैरेस्थीसिया कहते हैं। और जब थोड़े टाइम तक आपकी ब्लड सप्लाई इंटरप्ट होगी तो उसके साथ में आपको क्या होने लग जाता है, पेन होने लग जाता है। क्लियर है। उसके अलावा पेलोर, जब लंबे टाइम तक किसी भी डिस्टल ऑर्गन पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं पहुंचेगा तो अंग कैसा हो जाएगा, वो पीला पड़ जाएगा। जैसे किसी पर्सन के अंदर एनीमिया होता है तो एनीमिया की कंडीशन में बोली जो बॉडी होती है वो पीली पड़ जाती है। तो वैसे वैसे टिश्यू में इनिशियली क्या होता है, आपकी बॉडी क्या होता है, उस पार्ट का क्या होगा, पेल कलर होना लग जाएगा। उसके अलावा पल्सलेसनेस, कंप्लीट अगर ब्लड सप्लाई इंटरप्ट हो जाती है तब आपको डिस्टल पार्ट में कुछ भी पल्स फील नहीं होगी, उसको अपन क्या कहते हैं, पल्सलेस कहते हैं। ये सारे लेट साइन के अंदर आते हैं। पाइक पोयोकिलोथर्मिया, पोयोकिलोथर्मिया का मतलब होता है वो एक्सट्रीमिटी आपका टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाएगी, आपको हॉट लगेगी, डिस्टल पार्ट क्या लगेगा आपको, जो मेन जो साइड होगी वो तो हॉट लगेगी, जो डिस्टल पार्ट क्या लगेगा, कूल लगेगा, क्योंकि वो क्या है एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर ब्लड सप्लाई इंटरप्ट होने की वजह से वो पार्ट कैसा लगने लग जाएगा, कूल लगने लग जाएगा। क्लियर है। तो उसके अंदर जो टेम्परेचर है उस एक्सट्रीमिटी का वो सही प्रॉपर मेंटेन नहीं रहेगा, और फिर भी लंबे टाइम तक अगर नर्व सप्लाई इंटरप्ट रहती है तो वो पार्ट में क्या हो जाता है, पैरालिसिस हो जाता है। क्या हो जाता है, पैरालिसिस। तो सारों को अपन किस नाम से जानते हैं भाई, सिक्स पी के नाम से जानते हैं। ये सारे के सारे साइन क्या रहते हैं अपने COMPARTMENT SYNDROME के रूप में इंपॉर्टेंट रहते हैं। उसके अलावा जब अपन डायग्नोस्टिक इवोल्यूशन की बात करें, देखो <clears throat> सबसे पहले अपन बात करते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन की। Physical examination and history, upon history लेंगे भाई किस पेशेंट पेशेंट को यह दिक्कत किसकी वजह से, कोई डीवीटी हुआ है, कोई फ्रैक्चर हुआ है, या कोई स्वेलिंग प्रेजेंट थी, या किस वजह से उसको अपन पेशेंट को पहले फिजिकली देखेंगे कि स्वेलिंग जैसी कंडीशन है और पेशेंट में वाकई डिस्टल पार्ट में पल्स फील नहीं हो रही है, उसके पेन हो रहा है, अपने पैसिव रेंज ऑफ मूवमेंट के साथ में अगर पेन हो रहा है, वो सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड की जाती है। क्या की जाती है? सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड की जाती है। क्लियर है? उसके अलावा अपन बात करते हैं पैसिव अपने फिजिकल हिस्ट्री, उसके अलावा अपन देखेंगे intra compartment pressure. Intra compartment pressure जो नॉर्मली कितना रहता है, zero to eight M M H G रहता है, और कंपार्टमेंट की सिंड्रोम कंडीशन में जहाँ ब्लड सप्लाई कॉम्प्रोमाइज होने लग जाती है वहाँ पर कितना हो सकता है, more than thirty M M H G से भी ज़्यादा हो सकता है इंट्रा कंपार्टमेंटल प्रेशर, जिसे अपन कह सकते हैं। इंट्रा कंपार्टमेंटल प्रेशर होता है वो more than thirty M M of H G से भी ऊपर जा सकता है। क्लियर है? उसके अलावा उसके अलावा अपन और क्या इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, उसके अंदर अपन देखो अपन एक्सरे कर सकते हैं, यूएसजी हो गया, यूएसजी डोपलर, ब्लड सप्लाई किस तरह से हो सकती है अपन इसलिए अपन देखने के लिए यूएसजी डोपलर करते हैं। यूएसजी डोपलर के अंदर अपन वेसल्स की ल्यूमन को देखते हैं और उसके अंदर जो फ्लो, ब्लड फ्लो हो रहा है उसको अपन देखते हैं किस तरह से ब्लड का फ्लो हो रहा है डोपलर के अंदर, है ना। उसके अलावा अपन सीटी करवा सकते हैं और एमआरआई तक अपन अप्रोच कर सकते हैं अगर अपने को और ज़्यादा डिटेल में टिश्यू स्टडी करनी है कि कहाँ कहाँ तक डैमेज हो चुका है। क्लियर है? तो ये सारी की सारी क्या रहती है अपनी इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस रहती है। अपन इन्वेस्टिगेशन को देख सकते हैं कहाँ तक भाई क्या इस, इसका ट्रीटमेंट अपन किस तरह से अप्रोच करें, कितना ज़रूरी रहता है। अगर कंप्लीट डैमेज हो सकता है तो उस कंडीशन में क्या रहता है अपने पास में एम्पुटेशन एक ऑप्शन बचता है। क्लियर है? उसके अलावा उसके अलावा अगर अपन बात करें तो जो अपना लास्ट जो रहता है वो ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट की बात करें तो इसमें मेनली क्या रहता है आपकी सर्जिकल इंटरवेंशन रहता है। क्या रहता है भाई आपका सर्जिकल इंटरवेंशन क्या रहता है, इंपॉर्टेंट रहता है। सर्जिकल इंटरवेंशन कौन सा, और तो वो मैंने आपको कहा था कि भाई कोई भी मसल कंपार्टमेंट को, muscle compartment is covered by covered by fascia. कोई भी जो मसल का कंपार्टमेंट होता है वो कवर्ड किसके द्वारा रहता है, वो आपके फेशिया के द्वारा रहता है। और अब फेशिया क्या है, टाइट है, फेशिया के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो उस कंडीशन में एक प्रोसीजर किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है भाई, फेशियोटमी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई, क्या कहा जाता है, फेशियोटमी कहा जाता है। फेशियोटमी का मतलब ये होता है कि इंसिजन इन फेशिया, इंसिजन जब फेशिया के अंदर लगता है उसको अपन क्या कहते हैं भाई, फेशियोटमी के नाम से जानते हैं। क्लियर है, इंपॉर्टेंट रहती है सारी की सारी बातें, क्योंकि देखो फेशियोटमी के क्या मतलब, सीधा सा अपन ऐसे कह सकते हैं इंसिजन है, incision in fascia to to relieve pressure and maintain blood flow. Maintain blood flow करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, उस इंसिजन देंगे, इंसिजन दोगे तो जो भी उसके अंदर प्रेशर रिलीज होगा तो अपनी ब्लड प्रेशर क्या होगी उसको वो उसमें फ्री हो जाएगा। फ्री होते उसके अंदर से क्या हो सकता है, ब्लड फ्लो वही नॉर्मल हो सकता है। पर वो इनिशियली अगर आपने इंटरवेंशन करा है तो initially within four to six hour के अंदर अंदर अपन अगर इस इंटरवेंशन करें तो अपन क्या हो सकता है, अपन उस, उस पार्ट को एम्पुटेट होने से क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। एक ही तरह का ये क्या रहता है, सर्जिकल इंटरवेंशन रहता है। क्लियर है। जनरली ये four to six hour after fracture develop होने वाला कंडीशन होता है। अगर फ्रैक्चर की बात करें तो उसी के अंदर अपन जल्दी से जल्दी उसके within four to six hour अपन इंटरवेंशन करें तो अपन कई बार क्या हो सकता है, इसमें पूरे बिना कोई डैमेज के अपन इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। फेशिया का टमी का मतलब होता है इंसिजन फेशिया। फेशिया को देखते हुए अपन इंसिजन लगाएंगे और उसके अंदर जो मसल्स का जो प्रेशर है उस प्रेशर को रिलीव करेंगे तो ब्लड सप्लाई वो नॉर्मली, नॉर्मली चालू हो जाएगी। तो सीधी सी बात है, COMPARTMENT SYNDROME क्या क्या, मसल एक कंपार्टमेंट के अंदर रहती है और कंपार्टमेंट में प्रेशर बढ़ने की वजह से ब्लड फ्लो इंटरप्ट हो जाता है, उसको अपन क्या कहते हैं, उसको अपन कहते हैं COMPARTMENT SYNDROME. यह सब कुछ था आपके COMPARTMENT SYNDROME के बारे में। Thank you so much for joining the session.